मेरे इंडियन Gunpla कम्युनिटी के भाई बहनों मेरा नाम है Inverse03 और आज मैं आप लोगों को फिर से गाइड दूंगा कि Gunpla India में कैसे ख़रीदते, पर ये गाइड होगी मेरी हिंदी में, जिसके कारण मेरे पास एक्चुअली इस वीडियो के लिए कई बार रिक्वेस्ट आ चुकी हैं। तो मैं अब आपको स्टार्ट करते हैं। तो कहाँ से ख़रीदें? मेरी पहली वीडियोस में आपने देखा होगा कि मैंने दो वेबसाइट्स आपको बताई थी जिससे आप जापान से Gunpla किट्स मंगा सकते हैं। पहली थी एच एल जे और दूसरी थी जेन मार्केट। इन दोनों साइट्स में मंगाने से अपने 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 फ़ायदे थे, जिनके बारे में मैं आपको फिर बताऊंगा, पर इस बार हिंदी में, क्योंकि इसके लिए मेरे पास कई ज़्यादा रिक्वेस्ट आ चुके हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम जाएंगे एच एल जे की तरफ। तो एच एल जे है क्या? ये एक जापान में स्थापित हॉबी साइट है जो इंटरनेशनल चीज़ें शिप करती हैं। इससे आप क्या क्या मंगा सकते हैं, और ये बैंडाई के ऑफिशियल पार्टनर्स हैं। तो यहाँ से मंगाने किट्स काफ़ी आप लोगों के लिए सेफ भी है और गारंटीड भी है, क्योंकि ये एक ऑफिशियली एस्टैब्लिश्ड बिजनेस है। यहाँ पर आपको हाई ग्रेड किट्स जो यूजुअली आप लोगों के बजट में होंगे और जिन्हें आप बनाकर या फिर आपको जो भी ट्रिक्स वगैरह इस्तेमाल करनी होती है Gunpla कम्युनिटी या फिर Gunpla हॉबी के अंदर, वो आप इन पे इस्तेमाल कर पाएंगे। फिर होते हैं हमारे पास आर जी, जिन्हें कहते हैं रियल ग्रेड। पर रियल ग्रेड में बात यह है, ये हाई ग्रेड के साइज़ के होते हैं, लेकिन इनके अंदर की जो डिटेल्स और पार्ट्स का साइज़ बहुत छोटा होता है और डिटेल से भरपूर होते हैं। तो डिज़ाइन के मामले में अगर आपको लोग एक डिस्प्ले पीस चाहिए तो मैं आप लोगों को कहूँगा कि जाए यहाँ पर रियल ग्रेड की तरफ। और अगर आपको इनसे थोड़े बड़े किट्स चाहिए जिनके अंदर खूब डिटेल हो और आपको बनाए मज़ा भी आए, तो वो है high master grade. Master grade लग, अब इनके प्राइसिंग के बारे में बता दूँ, हाई ग्रेड्स आपको दो तीन हज़ार तक मिल जाएंगे। मिनिमम प्राइसिंग की होती है पाँच सौ तक भी मिल सक, पाँच सौ से भी मिल सकते हैं या तीन हज़ार तक। ये किट प्लास्टिक किट के साइज़ के ऊपर डिपेंड करते हैं। रियल ग्रेड हमारे ये भी सेम ही है, पर कम से कम आपको अट्ठारह सौ से लेकर तीन हज़ार इंडियन रुपीस तक आपको पे करने पड़ेंगे हाई आर जी के लिए। फिर आते हैं हमारे पास मास्टर ग्रेड्स। मास्टर ग्रेड्स आपको हमेशा अट्ठाईस सौ से लेकर ऊपर की तरफ ही मिलेंगे नॉर्मली एच एल जे पर।
पर अगर आपको पहली बार मंगा रहे हैं तो मैं कहूँगा आप लोग मंगाए हाई ग्रेड्स, वरना स्टार्ट कर दें रियल ग्रेड या मास्टर ग्रेड की तरफ अगर आपने पहले भी मंगा चुके हैं और आप लोग देख रहे हैं थोड़ी और चैलेंजिंग के लिए। फिर हम आते हैं हमारे पास परफेक्ट ग्रेड्स। ये वन बाई सिक्सटी एट यानी कि मास्टर ग्रेड से भी बड़े होते हैं और इनके अंदर डिटेल्स और हर चीज़ पूरी भरी हुई होती है। किट्स के अभी के लिए स्मॉल में है, लेकिन ये काफ़ी महंगे हैं, तो जब तक आप लोग पूरे अमीर ना हो इनके से दूर ही रहें, वरना अगर आप लोग अमीर हैं और इस हॉबी में सीरियसली काम करना चाहते हैं तो परफेक्ट ग्रेड आप लोगों के लिए परफेक्ट है। अब आ जाते हैं सबसे बजट ऑप्शन की तरफ, जिसे हम बोलते हैं एंट्री ग्रेड्स। एंट्री ग्रेड्स में अब तक हमारे पास तीन चीज़ें हैं। एक है हमारे पास ओरिजिनल गंडम डैडी, जिसे बोल ग्रैंड डैडी गंडम जिसे हम बोलते हैं R X seven eight two, ये वाला। जैसा आप देख सकते हैं कि एंट्री ग्रेड्स आपको बहुत सस्ते में मिल जाएंगे। ये थ्री सेवेंटी एट रुपीज़ में स्टार्ट होते हैं entry grades light package version में। इनके अंदर आपको कोई एसेसरीज़ नहीं मिलती, बस बेस किट मिलता है। मैंने भी कई बार बनाए हैं और ये सबसे बेस्ट चीज़ है अगर आपको सिर्फ प्रैक्टिस भी करनी है तो। तो अगर आप पहली बार मंगा रहे हैं या फिर अगर आपने पहले मंगा रखा था और आप वापस से मंगाना चाहते हैं तो मैं कहूँगा एक एंट्री ग्रेड के ऊपर ज़रूर पैसे डालिए, क्योंकि वो आपके लिए बड़ी अच्छी प्रैक्टिस होगी। इन्हें बनाना बड़ा आसान है। इन्हें आप सीधा विदाउट कोई निपर्स, जिसे हम बोलते हैं कटिंग टूल, उसके बिना भी मंगा सकते हैं, मतलब बना सकते हैं। और अगर आपको सारी एसेसरीज़ में चाहिए तो अब तक इस किट के अंदर सिर्फ R X seven eight two जो पहला एंट्री ग्रेड था, सेवन फिफ्टी सेवन में आपको ये पूरा किट मिल जाएगा, जिसमें आपको इसकी सारी एसेसरीज़ मिलेंगी। उसके बाद है हमारे पास स्ट्राइक गंडम, जो लोग गंडम सीड से फेमिलियर हैं वो लोग इसे जा सकते हैं। लेकिन अभी की रेस में अभी इनके पास जो अवेलेबल है स्टॉक में वो है एंट्री ग्रेड स्ट्राइक गंडम और entry grade new Gundam. New Gundam जो ओरिजिनल यूसी फ़ैन है और जो ओरिजिनल गंडम की फ़ैन है वो उन्हें पता है न्यू गंडम कितना स्पेशल है हम सभी फैंस के लिए। ये अमुरो रे का लास्ट गंडम था जो उन्होंने पायलट किया और पूरी जियॉन वॉर जीत ली। वेल, पर उसके बाद में यूनिकॉर्न आ गया, एफ नाइन्टी वन आ गया, लगता नहीं हम कभी जीत पाए। एनीवे, बजाय किट्स के यहाँ पर आपको कई और बुक्स, मैगजीन्स, एक्शन फिगर्स और कई और चीज़ें मिल सकती हैं, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर।
एक्शन फिगर्स भी मिलते हैं, पर आप देख सकते हैं उनके प्राइसेस आपको बहुत ज़्यादा पे करने पड़ेंगे। यहाँ पर अभी आपके पास दो चॉइस है एक्शन फिगर्स में। एक है गन यूनिवर्स लाइन, ये लाइन कई हद तक ठीक है पर इनके डिटेल्स और कई चीज़ें उतना सब नहीं मिलता। और एक है आपके पास रोबोट डमाशी लाइन, डमाशी मतलब स्पिरिट्स, रोबोट स्पिरिट लाइन। ये लाइन आपको महंगी पड़ेगी, पर क्यों महंगी पड़ेगी? Because इसके अंदर हर इफेक्ट पार्ट्स हैं। आप जो भी सूट्स तय करेंगे इनके अंदर आपको अच्छे वेपन्स मिलेंगे, डिटेल्स मिलेंगे। मैं कहूँगा रोबोट स्पिरिट सबसे हाई लेवल का काम करते हैं, तो डिस्प्ले के लिए ना ये सही है। अभी इस वक्त एस एल जे में जो अवेलेबल हैं वो आपको मिल जाएंगे नई सीरीज़ से witch of Mercury H G Dilanza. फिर एंट्री ग्रेड्स दो हैं उनके पास, एक तो स्ट्राइक गंडम और दूसरा एंट्री ग्रेड न्यू गंडम। और फिर आपको मिल जाएंगे वाटर स्लाइड डीकैल्स इनके लिए। अभी एक super rare H G U G Kasai यानी कि एक्साई गंडम अवेलेबल है। मुझे पता है जिन लोगों ने हैथावे फ्लैश देख रखी है उनके लिए बहुत सही मौका है इस टाइम पे बाय करने का, क्योंकि ये किट्स बहुत ज़्यादा साइज़ में बड़े हैं। तो अगर आप मंगा रहे हो तो मंगा लो एक ही किट और आप पूरा पूरा ध्यान दे सकते हो। रिकमेंडेड किट्स में मैं कहूँगा आप लोग ये दो किट्स तो मंगा ही लीजिए, the R X seven eight two revive version और the H G A C H G C E L strike Gundam, because ये दो अब तक के सबसे जाने माने गंडम्स हैं स्टार्टिंग के। एक है यूनिवर्सल सेंचुरी की तरफ से तो दूसरा है सीड के स्टार्टिंग का गंडम। प्लस इसके अंदर आपको मिलता है एल स्ट्राइक बैक पैक। और यकीन मानिए अगर आप लोग पहले भी Gunpla बना चुके हैं या फिर Gunpla कम्युनिटी से वाकिफ़ हैं, उन्हें पता है कि एक स्ट्राइकर पैक मिलना कितना मुश्किल है। स्ट्राइकर पैक यानी कि जो बैक पैक इस किट में है। फिर इनके पास अवेलेबल है एक strike freedom Gundam, of course, पर आप लोग ख़रीदना चाहोगे स्ट्राइक फ्रीडम पहले। और इनके पास एच जी न्यू गंडम भी अवेलेबल है। एंट्री ग्रेड आपसे तब ख़रीदे जब आपको सिर्फ स्टार्टिंग करनी है, प्रैक्टिस करनी है, वरना मैं कहूँगा अगर आपको एच जी पूरा मज़ा चाहिए तो इन सारे गंडम्स की तरफ, एच जी गंडम्स की तरफ जाइए। हाँ, अब हॉबी लिंक जापान से मंगाने का फ़ायदा क्या है? यहाँ पर एक्चुअली हमारे पास दो शिपिंग अवेलेबल है ऑप्शंस जिन्हें मैं कंसिडर करता हूँ। एक है ई एम एस और दूसरा है सरफेस शिपिंग। मैंने सिर्फ सरफेस शिपिंग यूज़ किया है क्योंकि मैं जब मैंने मंगाया उस टाइम में मेरे पास ई एम एस अवेलेबल नहीं था, तो मेरे को कोई आइडिया नहीं है कि ये, पर E M S surface shipping से ज़्यादा फास्ट है। अगर आप सरफेस शिपिंग से ऑर्डर करेंगे तो हो सकता है आपको कस्टम्स ना पे करने पड़े, क्यों पर इस टाइम मैं कहूँगा कस्टम्स रैंडम है।
क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मैंने देखा गया है कस्टम अमाउंट पे किया हुआ, वो तीन हज़ार जब तक मैंने अपने discord सर्वर में और बाकी लोगों से सुना, कस्टम्स उन्होंने मैक्सिमम पे किए थे तीन हज़ार रुपये इंडियन रुपीज़, बट उनका पार्सल भी बहुत बड़ा था, बहुत ज़्यादा किट्स थे और काफ़ी वैल्यू भी उसकी काफ़ी हाई थी। बट अगर आप लोग सही मॉडरेट होकर खर्च करेंगे तो तीन हज़ार से या दो हज़ार से कम ही में आपको कस्टम्स पे करने पड़ेंगे। पर ये सिर्फ अब तक का स्पेकुलेशन है, मुझे नहीं पता कि इंडियन पोस्ट हमारे कस्टम्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, किस परसेंटेज पे करते हैं, तो पूरी तरह से ये रैंडम है। इसके बाद सरफेस पार्सल आपको लगाए गए एक महीने से लेकर तीन महीने तक के बीच में। यूजुअली हम लोगों को दो ढाई महीने में अपने पार्सल्स मिल जाते हैं। दूसरा, अगर आप लोग ई एम एस से ट्राई करेंगे तो हो सकता है आपको एक महीने से दो महीने के अंदर ही मिल जाए। अब आते हैं हम लोग जेन मार्केट की तरफ। जेन मार्केट एक हॉबी शॉप नहीं है, ये एक्चुअली में आपको आ, एक जापान शॉपिंग प्रॉक्सी वेबसाइट है। तो इसका मतलब क्या है प्रॉक्सी शॉपिंग का कि आप लोग अपना सामान इसमें यहाँ पर मंगा सकते हैं, ये लोग कुछ टाइम के लिए अपने वेयर हाउस में रखेंगे और फिर उसके बाद में जब आप लोगों की पूरी शॉपिंग हो जाएगी 45 डेज़ के अंदर, जिनमें लोग सामान रख सकते हैं आप लोग अपना 45 डेज़ के लिए वेयर हाउस के अंदर, तो ये आप लोग का जो भी सामान आपने ख़रीदा हुआ है, जब आप लोग अपना पार्सल बनाएंगे इसके अंदर, ये सब कुछ एक ही बॉक्स में पैक करके आपको भेज देंगे। इसका फ़ायदा क्या है? तो जब आप लोग अमेज़ॉन जापान से यूजुअली शॉपिंग करते हो तो आपको हमेशा शिपिंग फीस शिपिंग फ़ीस हर एक आइटम के साथ देनी पड़ती है, पर इससे आपको वो सारी शिपिंग फ़ीस आप बहुत ज़्यादा बार बचा सकते हो। यहाँ पे आपको बस क्या करना है, अमेज़ॉन जापान जैसा आप देख सकते हैं ये इन सारी शॉप से शॉपिंग कर सकते हैं आप लोग। मैं यूजुअली मंगाता हूँ अमेज़ॉन जापान because यहाँ पर straight up links, direct shops के लिंक होते हैं, तो सेलर्स आपको ऑलरेडी पता ही है अमेज़ॉन पे कितने सही मिलते हैं, बाकी कंट्रीज़ में, इंडिया में नहीं मिलेंगे आपको, तो इनसे मंगाना ज़्यादा सेफ़ है। एच पर अभी एच एल जे सबसे हाईएस्टली सेफ़ और गारंटीड बिजनेस है मैं कहूँगा। यहाँ से आपसे तो मंगाइए जब आप थोड़े रिस्क उठाने के काबिल हों। पहली बात हमेशा अमेज़ॉन से मैं कहूँगा, अगर आपको सस्ते या स्टैंडर्ड किट्स हैं तो आप मंगाएं अमेज़ॉन से। अगर आप थोड़े पी बैंडाई, जिसे हम लोग पी प्रीमियम बैंडाई बोलते हैं, आपको किट्स चाहिए तो आप याहू ऑक्शन में जाइए, वहाँ पर आपको सिर्फ गंडम जापानीज़ में सर्च करना है और आपको मिल जाएंगे आपको फेवरेट किट्स। और अगर आपको अच्छी डील मिल रही है तो आप वहाँ से मंगा सकते हैं। तो पता कैसे करें कि अच्छी डील है नहीं, इसके लिए कई फैक्टर्स होते हैं उसके अंदर। एक तो प्राइस भी देखना पड़ता है, प्लस फ़ोटोज़ में आपको हर एक चीज़ आइडेंटिफाई करनी पड़ती है कि सारे पार्ट्स हैं नहीं, आपको जानकारी रखनी पड़ेगी उस किट्स के लिए।
वरना अगर आपको सिर्फ पता करना है कि कौन से अच्छी ऑप्शन है या नहीं, उसके लिए मैं कहूँगा आप लोग ज्वाइन करें मेरी डिस्कॉर्ड कम्युनिटी। यहाँ पर जिसने भी मेरी वीडियो से कुछ भी ख़रीदा या मेरी एडवाइस लेकर ख़रीदा, उन सब के एक्सपीरियंस आपको यहाँ मिल जाएंगे। हम लोग अपने किट्स जो भी हम बनाते हैं उन सब की फ़ोटोज़ यहाँ पर डाल शेयर करते रहते हैं, हमारे एक्सपीरियंसेस जो भी हमने मंगाए अब तक, जो भी हुआ वो सब हम यूजुअली यहाँ पर चैट करते हैं। और मैं कहूँगा इस डिस्कॉर्ड सर्वर की बहुत ज़रूरत थी इंडिया में। आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप यहाँ आके पूछ सकते हैं, और मेरे अलावा यहाँ पर आपको और भी कई सारा एक्सपें क्या कहते हैं एक्सपीरियंस लोग मिलेंगे जो आपके सारे क्वेश्चंस कस्टम रिलेटेड या कुछ भी ख़रीदने के को, कोई भी क्वेश्चन होंगे उन्हें सुलझा पाएंगे। जैन मार्केट से एक और बात है, यहाँ पर आप लोग पहले पेटीएम या यूपीआई का इस्तेमाल करके पैसे पे कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ से वो सिस्टम हटा दिया गया है क्योंकि जो डी लोकल पार्टनर है वो अब यहाँ इंडियन पेमेंट सेलेक्ट एक्सेप्ट नहीं करते, जिसकी वजह से अब जैन मार्केट पर अब आप सिर्फ अपने इंटरनेशनल डेबिट कार्ड्स या पेपैल के थ्रू पैसे ऐड कर सकते हैं। ऑल्सो एक बात और है कि जैन मार्केट पे आपको एक फ़ीस देनी पड़ती है पर आइटम, जो होती है तीन सौ येन, जो है कुछ one seventy eight Indian rupees के इक्वल। तो चाहे one seventy eight Indian rupees से नीचे का आपका कोई आइटम होगा तो उसके लिए आपको पे करने ही पड़ेंगे तीन सौ येन, उनसे आप नहीं छूट सकते। बाकी यहाँ पे आपको एक शिपिंग कैलकुलेटर भी मिल जाएगा, तो आप देख सकते हैं कि आपको कितने आप के जो वेट है टोटल कितना है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने मंगाया यहाँ पर समझिए तीन हज़ार ग्राम, जिसे हम बोलते हैं तीन सौ तीन के जी इंडिया के अंदर, और अभी आपको यहाँ पे प्राइसिंग बता देगा। जैसे कि अगर मैं तीन के जी मंगाया तो ये सिर्फ अप्रॉक्सीमेटली मैक्सिमम प्राइसिंग है। तो अगर मैं सरफेस पार्सल चूज़ करता हूँ तो वो देगा मेरे को दो से तीन महीने लगेंगे उसके लिए, और मेरी जो फ़ीस होगी वो होगी दो हज़ार रुपये अलग से इन शिपिंग के लिए। पर अगर मैं ई एम एस चूज़ करता हूँ तो एक हफ़्ते के अंदर आपके पास वो पार्सल पहुँच जाएगी। एक हफ़्ते से ज़्यादा लग जाएगा इंडिया तक पहुँचने के लिए, पर आपको जल्दी मिल जाएगा पार्सल, पर उसके लिए आपको थोड़ा और पे करना पड़ेगा। यहाँ दो ऑप्शन हैं जिनके ऊपर मैं कहूँगा बिल्कुल भी ना करें।
Because UPS और फेडेक्स प्राइवेट शिपिंग कंपनीज हैं, ये आप लोग उससे बड़ा चार्ज करते हैं, पर ये बहुत जल्दी पहुँचाएँगे हम पार्सल। लेकिन उस दौरान में आपसे कई ज़्यादा पैसे लेंगे, क्योंकि कस्टम्स के लोग एडवांस में पैसे ले लेते हैं, तो हो सकता है कस्टम अवॉइड कर सकते थे, पर ये आपसे ज़्यादा ही पैसे लेंगे जितना आपको नॉर्मली इन दो केसेस में देने पड़ेंगे, सरफेस और ईएमएस के केस में। पर यहाँ हो सकता है आपको पार्सल के लिए कोई कस्टम्स ना देना पड़े। मैं कहा ये रैंडम चीज़ है आजकल हमारे लिए। बाकी अगर आपको बहुत जल्दी है मंगाने की अपने किट्स, तो हमारे यहाँ पर सेल और बैकलॉग चैनल में मेरे discord सर्वर पे हमारे सैंड समर्स हैं, जिन्हें हम लोग बोलते हैं जी बेस इंडिया इंस्टाग्राम पर। ये Gunpla बेचते हैं जो इनके पास रखे हैं। अभी इस टाइम में लास्ट आप देख सकते हैं इनके पास था R X M master grade R X zero Banshee Gundam, जिसे आप जानते हैं ब्लैक यूनिकॉर्न के नाम से। वो ये दे रहे थे सात हज़ार रुपये में और बीस दिन के अंदर की गारंट डिलीवरी गारंटीड थी प्री में पेमेंट पहले करने पर। और ये आपको एक फ्री गंडम मार्क कर देंगे जिससे आप लोग उसे अच्छी तरह से ओ ये गोल्ड गंडम मार्क कर देंगे जिससे आप लोग उसे अच्छी तरह से पेंट और डिटेल कर पाएंगे। बाकी इनके पास एक आर जी यूनिकॉर्न था जो आप लोग चार हज़ार पाँच सौ रुपये में ख़रीद सकते हैं, पर ये सारे प्राइसेस आपको वही प्राइसेस मिलेंगे जो आप यूजुअली जापान पे पे करने वाले थे और शिपिंग के लिए एक्स्ट्रा पैसे देकर आप मंगाने वाले थे। तो इनसे मंगाना पूरा क्रेडिबल है। यहाँ पर हम कई लोग हैं जिन्होंने इनसे मंगाए हैं और ये बहुत ही अच्छे सेलर हैं इंडिया में। जब तक आप ही नहीं, जब तक आप इनसे थोड़ा प्राइस नेगोशिएट कर पाएँ, आपको एक अच्छी डील मिल सकती है। ये आपका टाइम भी सेव करने में पूरी तरह से हेल्प करेंगे। और उनके पास जो किट्स आते हैं वो ब्रांड न्यू किट्स हैं I believe, और इनके पास कई एसेसरीज़ और टूल्स जैसे कि निपर्स और गंडम मार्कर्स आपको इनसे मिल सकते हैं, यहाँ तक कि डीकैल शीट और स्टैंड्स भी। तो हाँ, आप इनके पास जा सकते हैं। अगेन इनका नाम यहाँ मेरे discord सर्वर में सैंड सोमर्स है, और अगर आप लोग इंस्टाग्राम से पे से बात करना चाहते हैं तो वो है जी बेस इंडिया, I think वो है जी बेस, ये अंडरस्कोर है by the way, base India. I am not so sure कि इसी तरह से राइट होता है नहीं, बट हाँ आपको ये वहाँ पे मिल जाएंगे। अगेन मंगाना है तो सरफेस इस्तेमाल करें या फिर E M S FedEx और यूपीएस से दूर रहें अनलेस आपके पास बहुत ज़्यादा मनी है जिसे आप स्पेंड करने में कोई आपको कोई प्रॉब्लम नहीं। दूसरा, एक अगर सेफ़ बैट जिसमें आप चाहते हैं कस्टम्स ना लगे आपको तो मैं कहूँगा मेरी परफेक्ट जो मेरी सेफ्टी लाइन है उसका इस्तेमाल करिए। मेरी सेफ्टी लाइन है पचास डॉलर्स और दो किलो से कम। अगर उससे ज़्यादा मंगाते हैं तो वही बात है, रैंडम हो या ना हो मुझे पता नहीं। और ज़्यादा गारंटीड के साथ चाहिए तो आप जाएँ एच एल जे पे, वहाँ से आप लोग मार्कर्स, पेंट्स, जब तक कि वो ऑयल वाटर बेस्ड हो, ना कि इनामल या कुछ और ऐसे फ्लेमेबल पेंट्स, आप लोग वहाँ से मंगा सकते हैं। वरना वेल जेन मार्केट है, पर जेन मार्केट में आप लोग पेंट्स या मार्कर्स नहीं मंगा सकते। आप वैसे टूल्स मंगा सकते हैं यहाँ पर जो आपको यूजुअली एच एल जे पे नहीं मिलेंगे स्टॉक के अंदर। तो चॉइस आप लोगों के ऊपर है। धन्यवाद।